Hello friends, welcome to science magnet. दोस्तों कैसे हैं आप लोग सभी? I hope सभी बहुत अच्छे हैं, शानदार हैं, जानदार हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है डेली सुबह 10 बजे क्लास होती है, जहां पर एक क्लास में एक चैप्टर हम लोग पूरा कंप्लीट कर रहे हैं। तो आज मैं आप लोगों को cell यानी कोशिका करवाने वाला हूं, इसका आप लोग ध्यान रखें, मतलब बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है और आसानी से आप लोगों का इसी क्लास में आप लोगों को सब कुछ समझ में आ जाएगा। जो भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं सब मैं आप लोगों को करा दूंगा। और शाम को 4 बजे आप लोगों को पता है रोज एक विशेष टॉपिक मैं आपको करवाता हूं, तो आज मैं आप लोगों को करवाऊंगा फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम यानी मादा प्रजनन तंत्र। गुड मॉर्निंग दोस्तों, गुड मॉर्निंग। सेशन को स्टार्ट करें, चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पे, आंसर आप लोग बताइए। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, क्वेश्चन में क्या बोला जा रहा है? हाँ, क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है, कोशिका क्या है? तो यार ऑब्वियसली बात है दोस्तों, हमारी जो बॉडी है वो बहुत छोटी छोटी यूनिट से मिलके बनी हुई है। इन छोटी सी यूनिट को, जिन छोटी छोटी चीज़ों से मिलके बनी हुई है, उसे ही हम लोग क्या बोलते हैं, cell यानी कोशिका बोलते हैं। अब आप लोग एक चीज़ ध्यान रखिएगा, इस cell यानी कोशिका के बारे में बहुत सारी चीज़ें हैं। क्या, एक तो ये आप लोगों की स्मॉलेस्ट पार्ट हो जाएगा, सबसे छोटा, ठीक है। इसको आप लोग फंक्शनल पार्ट बोल सकते हो। फंक्शनल का मतलब क्या है, जैसे मान लीजिए लीवर का कोई ना कोई फंक्शन है, लीवर का कोई ना कोई कार्य है, तो लीवर किससे मिलके बना हुआ है, बहुत सारी cell से मिलके बना हुआ होगा ना। तो जो लीवर का फंक्शन है वो बेसिकली किसके द्वारा परफॉर्म किया जा रहा है, किसके द्वारा किया जा रहा है, लीवर की कोशिकाओं के द्वारा। तो इसलिए हम लोग इसको फंक्शनल यूनिट भी बोलते हैं, क्रियात्मक इकाई भी बोलते हैं। समझ में आ गई बात को? तो ये आप लोगों की क्या है, स्मॉलेस्ट एंड बेसिक। बेसिक का मतलब क्या है, आप लोग अगर किसी में लाइफ है, किसी में जीवन है, तो उसमें बेसिक चीजें मिलेगी ही मिलेगी cell, ठीक है। तो लार्जेस्ट नहीं है, स्मॉलेस्ट है, smallest and basic unit of life. Correct answer option number B हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, आंसर आप लोग बताइए। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे बताइए। आप लोगों से बोला जा रहा है हाइपरट्रॉफी का अर्थ क्या है। देखो इसको सिंपल सी बात समझिए, ट्रॉफी आप लोगों को जब मिलती है तो आपको प्रसन्नता होती है क्या? और हम लोग बोलते हैं ना यार खुशी से आज तो भैया मेरा सीना फूल गया ये। तो ट्रॉफी का मतलब क्या है, आपको खुशी मिली, कोई चीज फूल गई, साइज बड़ी हो गई। तो अगर कोशिकाओं का साइज बड़ा हो जाता है तो इसी कंडीशन को हम लोग बोलते हैं हाइपरट्रॉफी। और अगर कहीं पर कोशिकाओं की संख्या में वृद्धि हो जाती है, एबनॉर्मल इंक्रीमेंट हो जाता है, तो इसको आप लोग क्या बोलते हैं, हाइपरप्लेसिया, ठीक है। तो दोनों में आप लोग डिफरेंस बढ़ गया, तो डेट इज दी हाइपरट्रॉफी. अगर कोशिकाओं की संख्या बढ़ गई तो डेट इज दी हाइपरप्लेसिया. समझ में आ गया? तो दोनों में डिफरेंस आप लोगों को ध्यान रखना है। तो हाइपरट्रॉफी का मतलब क्या है, कोशिकाओं के आकार में अगर वृद्धि हो रही है, साइज में इंक्रीमेंट हो रहा है, तो ये आपका हाइपरट्रॉफी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, आंसर आप लोग बताइए।
चलिए, आप लोगों से बोला जा रहा है निम्नलिखित में से किसे कोशिका के पावर हाउस के रूप में जाना जाता है। अब देखिए, आप लोगों को यह भी पता है कि यार हमारी पूरी बॉडी को एनर्जी की जरूरत है। हमारी पूरी बॉडी किससे मिलकर बनी हुई है? कोशिकाओं से मिलकर बनी हुई है। तो बेसिकली एनर्जी की जरूरत किसको है? कोशिका को है। अब यार कोशिका के पास में एनर्जी कहां से आती है, आप लोग समझिए। आप लोग जब भोजन करते हो तो उसमें जो कार्बोहाइड्रेट होता है, जब इसका डाइजेशन होता है, है ना, तो उससे आपको क्या मिलता है? ग्लूकोज मिलता है। ग्लूकोज आता है आपकी बॉडी कोशिका के पास में ब्लड के माध्यम से। ब्लड के माध्यम से ही आप लोगों की कोशिकाओं के पास में ऑक्सीजन पहुंचता है। तो जब ग्लूकोज और ऑक्सीजन मिलते हैं, जब ग्लूकोज और ऑक्सीजन मिलते हैं तब जाके बनती है एनर्जी, और साथ में कार्बन डाइऑक्साइड गैस भी क्या होती है? रिलीज होती है। अब दोस्तों एनर्जी किसी कोशिका के पास में कैसी कितनी है ये आपको कैसे पता पड़ेगा? जैसे मैं आप लोगों को बोलूं आपके पास में कितनी वेल्थ है, तो आप लोग बोलोगे सर अभी मेरे पास जेब में बीस हज़ार रुपये पड़े हैं, देखो मैंने एक सोने की चैन पहन रखी है, सर मेरे हाथ में ना इतनी सोने की अंगूठी है, तो मैं इससे अंदाजा लगा सकता हूँ कि यार अभी आपके पास में पैसा कितना है। समझ गए बात को? तो सिमिलरली कोशिका के पास में कितनी एनर्जी है इस बात का पता कैसे लगाते हो दोस्तों? इसके पास में होते हैं एटीपी के मॉलिक्यूल्स। बेसिकली जितने ज्यादा एटीपी के मॉलिक्यूल्स, एटीपी के अणु बनेंगे, आप लोग बोलेंगे इस कोशिका के पास में उतनी ज्यादा एनर्जी है। इस एटीपी की फुल फॉर्म क्या है? एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। तो ये जो मॉलिक्यूल्स बनते हैं ये कहां पर बनते हैं? हमारी कोशिका की में एक अंग होता है जिसको बोलते हैं माइटोकॉन्ड्रिया, तो यहीं पर बनते हैं। तो बेसिकली जो भी एनर्जी है वो बेसिकली इस माइटोकॉन्ड्रिया के पास में है, इसलिए हम लोग इसको पावर हाउस के रूप में जानते हैं। करेक्ट आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। आप लोगों को लगता है यार हमारी कोशिका में केवल एक ही माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाता है, नहीं दोस्तों, हमारी कोशिका में बहुत सारे माइटोकॉन्ड्रिया हो सकते हैं। जैसे अगर लीवर की कोशिका की बात करें तो यार उसमें सौ सौ दो सौ दो सौ आप लोगों को माइटोकॉन्ड्रिया मिलेंगे, मतलब बहुत, बहुत ज़्यादा आप लोगों को मिलेंगे। कोई कोई हमारी कोशिका ऐसी भी जिसमें माइटोकॉन्ड्रिया नहीं मिलता, जैसे हमारी जो आरबीसी है, रेड ब्लड सेल, लाल रक्त कोशिका, इसमें माइटोकॉन्ड्रिया हमको नहीं मिलता। ठीक है, चलिए इसका आंसर बताएंगे। हाँ, और दोस्तों एक चीज और ध्यान रखिएगा, माइटोकॉन्ड्रिया से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा जाता है, है ना, कि इसकी खोज किसने करी, तो इसकी खोज करी थी रिचर्ड एल्टमैन ने। ठीक है, रिचर्ड एल्टमैन ने इसकी खोज करी थी, ये चीज आप लोग ध्यान रखिएगा। ठीक है, चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, आंसर बताएंगे। क्वेश्चन में आप लोगों को बोला जा रहा है निम्नलिखित में से कौन सा कोशिकांग प्रोटो प्रोटीन और लिपिड, लिपिड किसको बोलते हैं? फैट यानी वसा का ही दूसरा नाम लिपिड है, तो लिपिड के परिवहन, संशोधन और पैकेजिंग के लिए जिम्मेदार है। देखिए समझिए मेरी बात को, देखिए आप लोगों की जो कोशिका है इस कोशिका में बहुत सारे कोशिकांग पाए जाते हैं, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया भी पाया जाता है, गोल्जी बॉडी गोल्जी का ये भी पाया जाता है, राइबोसोम भी पाए जाते हैं, लाइसोसोम भी पाए जाते हैं, और हर कोशिकांग के कुछ विशेष कार्य होते हैं। तो यार आप मुझे बताइए, जैसे आप लोग जब भोजन करते हो तो हर कोशिका के पास में कार्बोहाइड्रेट भी पहुंचेगा, प्रोटीन भी पहुंचेगा, फैट भी पहुंचेगा, ठीक है।
तो क्वेश्चन मेरा ये है कि जैसे आप लोगों को ये भी पता है हमारी बॉडी में अलग अलग हॉर्मोन्स बनते हैं। कुछ हॉर्मोन्स किसके बने होते हैं? प्रोटीन के बने होते हैं। कुछ हॉर्मोन्स फैट के बने होते हैं। हमारी बॉडी में एंजाइम्स भी बनते हैं। एंजाइम किसके बने होते हैं? प्रोटीन के बने होते हैं। तो जो प्रोटीन इनके पास में आया उसका मतलब मान लो एक जगह उसको लेकर आना, या मैं आप लोगों को बोलूं एक कोशिका से मान लीजिए दूसरे कोशिका में आप लोगों को प्रोटीन को भेजना है, यहां पर प्रोटीन की कमी है तो उस प्रोटीन को पैक करके भेजना पड़ेगा ना। तो ये कार्य किसके द्वारा होता है? गोल्जी बॉडी के द्वारा होता है, जिसे आप लोग गोल्जी कॉम्प्लेक्स भी बोलते हो। इसको गोल्जी एपेरेटस के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आंसर आप लोग बताएंगे। आप लोगों से बोला जा रहा है प्लाज्मा झिल्ली किस कार्बनिक अणु से बनी होती है। अब कार्बनिक अणु किसको बोलते हैं? ऐसा अणु जिसमें कार्बन पाया जाता है। चलिए देखते हैं फिर। ऐसे तो कार्बन तो भैया विटामिन में भी आपको मिलता है, कार्बोहाइड्रेट में भी मिलता है, फैट में मिलता है, प्रोटीन में मिलता है। तो केवल इस बात से आप लोग आंसर का पता नहीं लगा सकते, आप लोगों को पूरी नॉलेज चाहिए ही होगी। देखिए दोस्तों, प्लाज्मा झिल्ली यानी कोशिका झिल्ली क्या होती है समझिए। कोई भी कोशिका होती है ना, इसके आउटर मोस्ट जो लेयर होती है इसे आप लोग बोलते हैं सेल वॉल, और हिंदी में आप लोग इसे बोलते हैं कोशिका भित्ति। ठीक है क्या? कोशिका भित्ति। और इसके जो अंदर वाली लेयर है इसे आप लोग क्या बोलते हैं? सेल मेम्ब्रेन यानी कोशिका झिल्ली। समझ में आ गई बात को? समझ में आ गई बात को? बिल्कुल सर समझ में आ गई, किसी प्रकार की दिक्कत नहीं है। लेकिन दोस्तों जो सेल वॉल होती है वो किसी में मिलेगी, किसी में नहीं मिलेगी। लेकिन सेल मेम्ब्रेन कोशिका झिल्ली की बात करें तो सर ये सभी प्रकार की कोशिकाओं में मिलेगी, चाहे वो प्लांट की सेल हो, चाहे एनिमल की सेल हो, चाहे बैक्टीरिया की सेल हो। तो अभी पहले आते हैं हम लोग सेल मेम्ब्रेन पे, इसकी अभी छोड़ दीजिए, अभी आगे बहुत सारे क्वेश्चन में और डिस्कस करेंगे। लेकिन दोस्तों सेल मेम्ब्रेन का ही दूसरा नाम क्या है? प्लाज्मा मेम्ब्रेन, जिसे आप लोग हिंदी में प्लाज्मा झिल्ली भी बोलते हैं। समझ गए बात को? समझ गए जी सर, समझ गए। अब मुझे बताओ आगे क्या। दोस्तों ये जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है ये किसकी बनी होती है? फॉस्फोलिपिड की बनी होती है। इस फॉस्फोलिपिड का मतलब क्या है? लिपिड तो आप लोग जानते ही हो, फैट का दूसरा नाम होता है, फॉस्फो का नाम मतलब इसमें कुछ फॉस्फोरस की मात्रा भी पाई जाती होगी, बिल्कुल। ये तो मैंने आपको बता दिया, दो चीज तो बता दी, लेकिन ये मेन जो इसका कंपोजिशन होता है वो किसकी बनी होती है? प्रोटीन और लिपिड की बनी होती है। देखो इधर देखो आप लोग, इधर देखो प्लीज, इधर देखो, जो आप लोगों की मोस्ट प्लाज्मा मेम्ब्रेन है ना, मैक्सिमम जितने भी प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है ना, इसमें होता है 50% लिपिड और 50% प्रोटीन, अगर आप लोग बात करें वेट के अकॉर्डिंग। समझ में आ गया क्या? लेकिन मैं आपको बता दूं इसमें कुछ फास्फोरस भी पाया जाता है, है ना, ये भी आप लोग को ध्यान रखना है। अब यार एक चीज आप लोग ध्यान रखिएगा, प्लीज समझो मेरी बात को। जैसे मैंने आप लोगों को बोला कि किसी में सेल वॉल पाई जाती है, किसी में नहीं पाई जाती, क्या हमारे सेल वॉल कोशिका भित्ति पाई जाती है कि नहीं? तो हमारी सबसे भारी लेयर कौन सी हो जाएगी? सेल मेम्ब्रेन हो जाएगी, कोशिका झिल्ली हो जाएगी। तो ये पहली कोशिका, इसके जस्ट पास में आपकी हो जाएगी दूसरी कोशिका। तो ये दूसरी कोशिका की सेल मेम्ब्रेन हो गई, ये पहले कोशिका की सेल मेम्ब्रेन हो गई। तो आप मुझे बताइए यार, पहली कोशिका की जो सेल मेम्ब्रेन होगी कोशिका झिल्ली, वो दूसरी कोशिका की कोशिका झिल्ली से अटैच होगी क्या? अटैच होगी क्या? अटैच होगी क्या? बिल्कुल सर अटैच होगी। अब अटैच कैसे होगी समझिए इस बात को प्लीज, समझिए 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 समझिए। देखो आ, इसके अंदर का स्ट्रक्चर मैं बनाता हूं कुछ, ठीक है। अब इस वाली कोशिका का मैं स्ट्रक्चर बनाता हूं कुछ किस प्रकार से होता है, समझ गए? तो अगर आप लोग ध्यान से देखोगे, ये पी, देखो इसको, देखो प्लीज समझिए मेरी बात को, ये कुछ ऐसा स्ट्रक्चर आप लोग देख पा रहे हो। तो ये तो हो जाएगी टेल यानी पूंछ, समझ में आ गया, और ये हो जाएगा हेड जिसे आप लोग सिर बोल सकते हैं। प्लीज समझिए बात को, समझ में आ गई? ठीक है सर बात समझ में आ गई, पूरी तरीके से नहीं आई लेकिन चिन्नू से आई है मेरे को बात समझ में, कोई बात नहीं है। आप लोगों को यह बात ध्यान रखना है कि जो हमारी कोशिका होती है उसके अंदर एक लिक्विड पाया जाता है जिसका नाम है साइटोप्लाज्म, कोशिका द्रव्य। तो चलो इसके अंदर जो लिक्विड है इसको मैंने मान लिया साइटोप्लाज्म यानी कोशिका द्रव्य। तो सिमिलरली सर इसमें भी होगा क्या? बिल्कुल। तो यार आप मुझे एक छोटी सी चीज बताइए कि ये जो हेड है, ये जो हेड है ये किसकी तरफ है? ये इस लिक्विड की तरफ है क्या? इस लिक्विड का मेजर पार्ट पानी होता है, तो क्या पानी की तरफ है क्या हेड? अरे जो हेड है वो पानी की तरफ है क्या? तो जो चीज पानी की ओर आकर्षित होता है उसे आप लोग बोलते हैं हाइड्रोफिलिक। क्लियर है क्या? तो अगर आप लोगों से पूछा जाए कि जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन कोशिका झिल्ली जिन मॉलिक्यूल से बनी हुई है उनका जो हेड होगा, उनका जो सर होगा वो हाइड्रोफिलिक होगा या हाइड्रोफोबिक होगा? हाइड्रोफिलिक। हाइड्रोफिलिक का मतलब क्या है? जो पानी की ओर आकर्षित हो। समझ गए बात को? ठीक है दोस्तों, ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है आरआरबी जेई 2019 में, इसलिए आप लोग प्लीज ध्यान से समझिए। अब जो ये मॉलिक्यूल है इसमें आप लोग पूंछ भी देख पा रहे हो। आप मुझे बताइए जो पूंछ है ये पानी की तरफ है पानी से दूर है? चाहे आप यहां पर भी देख लो, ये रही पूंछ, ये पानी की तरफ नहीं है, पानी से दूर है, इसको पानी से डर लग रहा है, फोबिया है पानी से। तो अगर आप लोगों से पूछा जाए कि जो टेल है, पूंछ है, वो हाइड्रोफोबी, उसको फोबिया है क्या पानी से? बिल्कुल, तो ये आपका हाइड्रोफोबिक होगी। दोस्तों क्लियर है क्या? बताओ, एग्जाम में कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं है ना? चलिए ठीक है, आंसर बताइए। देखो मैं कुछ बच्चे को देखता हूँ क्लास में कमेंट में फालतू में करता रहता है। आप ये देखो यार, जब टीचर इधर आपको बिल्कुल सीरियस होकर इधर पढ़ा रहा है तो आप क्यों नहीं पढ़ते हो? आपको ऐसे ही टीचर चाहिए ना कि बस क्लास में आधे घंटे की क्लास में बस पच्चीस मिनट तो फालतू की गाता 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 रहे, फिर बोलते हो सर हमारा सिलेक्शन नहीं हुआ। कहाँ से होगा, तुम हो बेवकूफ़, तुमको तो बस कचरा चाहिए क्या भाई चालीस मिनट की क्लास में बीस मिनट तुमको कमेंट करने को मिले, पच्चीस मिनट कोई अपने क्लास में कुत्ते को लेकर आ रहा है, कोई किसको लेकर आ रहा है, बस उसको देखना है कि वो आएगा क्या एग्जाम में। तो पढ़ लो इधर यार, फालतू में कमेंट कर रहे हो। देखो सर आपने ग्रुप डी के टेस्ट सीरीज का प्राइस चौदह हजार नौ सौ निन्यानवे रखा है, ही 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 स्पाइडरमैन है जो बोल रहा है कि सर मैं आपने ना ग्रुप डी का प्राइस है ना वो चौदह हजार नौ सौ निन्यानवे रखा है, सर चौदह हजार नौ सौ निन्यानवे रखा है। एक बार तो सब इनके कमेंट पे हंसेंगे पहले, और अब मेरे कमेंट पे हंसेंगे कि स्पाइडरमैन सबसे बड़ा बेवकूफ़ है, ये कमेंट वाला। क्योंकि आपको मैंने पहले ही बोल दिया कि दोस्तों जो टेस्ट सीरीज है उसका प्राइस मैंने चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे इसलिए रखा है क्योंकि आप अभी कोई खरीदे नहीं, क्योंकि उसमें क्वेश्चंस डल रहे हैं। जब पूरा तैयार हो जाएगा, आज हो जाएगा वो है ना, तब मैं उसकी प्राइस बिल्कुल कम कर दूंगा, जो अफोर्डेबल प्राइस होती है डेढ़ सौ दो सौ रुपये, वो मैं आपकी कर दूंगा। तो तीन चार दिन बाद मैं मैंने आपको इतनी बार इसके बारे में वो दे दिया एक्सप्लेनेशन कि इसलिए रख रखी है, बट फिर भी आप पूछ रहे हो, इसका मतलब आपने पुरानी तीन चार क्लास देखी नहीं है। मतलब सीधे आप वो कभी भी कोई भी लाइव क्लास में जहां पर चल रहा हो ना टॉप पचास क्वेश्चन, उसमें जाकर जाने वाले हो ना तुम, वही वाले बच्चे हो ना तुम स्पाइडरमैन, कि एक से यहाँ तुम्हारे पास में जाल है ही, यहाँ से उस चैनल पे, उस चैनल से उस चैनल पे, लेकिन जाओगे कहां पर जहां पर लिखा होगा टॉप दो सौ क्वेश्चन, बस ये कर डाला ग्रुप डी झिंगा लाला, वो वाला चाहिए ना, तो उससे नहीं होगा बेटा, है ना। आ जाओ, प्लाज्मा झिल्ली डैश है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है। देखिए दोस्तों मेरी बात को आप लोग समझिए, जैसा कि मैंने बताया कोई कोशिका होती है ना, इसके इसके जो सबसे भारी वाली लेयर होती है इसे आप लोग क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं, सेल वॉल यानी कोशिका भित्ति बोलते हैं। दोस्तों किसी में मिलेगी किसी में नहीं मिलेगी कोई बात नहीं, लेकिन जिसमें मिलेगी वो उसकी तो सबसे भारी सेल वॉल कोशिका भित्ति होगी ना। और इसके अंदर जो आप लोगों की लेयर होती है इसे आप लोग बोलते हैं सेल मेम्ब्रेन यानी कोशिका झिल्ली। अब मेरी बात को आप लोग ध्यान से समझिए दोस्तों, जो सेल वॉल कोशिका भित्ति होती है ना, ये इसकी अगर आप लोगों से नेचर यानी प्रकृति आप लोगों से पूछा जाए कि भैया इसकी नेचर बताइए, इसकी प्रकृति बताइए, तो दोस्तों इसकी नेचर होती है परमेबल। कैसी नेचर होती है? परमेबल होती है, यानी पारगम्य। पारगम्य का मतलब क्या है कि इसको कोई दिक्कत नहीं है, बाहर से कोई चीज अंदर आए, अंदर से कोई चीज बाहर आए, इसको कोई फर्क नहीं पड़ता। तो आप मुझे एक छोटी सी बात बताओ, अगर मान लो अंदर, और चलो पहले अंदर वाला बताता हूं दोस्तों, जो सेल मेम्ब्रेन होती है ना, कोशिका झिल्ली जो होती है, जिसको प्लाज्मा झिल्ली भी बोलते हो, इसकी प्रकृति कैसी होती है? इसकी प्रकृति होती है सेमी परमिएबल, सेमी परमिएबल, और जिसको आप लोग हिंदी में बोलते हैं अर्ध पारगम्य। अर्ध पारगम्य का मतलब क्या है? ये किन्हीं चीज को तो आने देगी, किन्हीं चीज को तो जाने देगी, और किन्हीं चीज ऐसी होगी जिनको ना आने देगी ना जाने देगी। मतलब काम की चीजों को तो अंदर आने देगी, जो काम की चीजें नहीं है उसको नहीं आने देगी। या फिर आप लोग ऐसे समझ सकते हो, जो काम की चीज है उसको अपने पास रखेगी, जो काम की चीज नहीं है उसको बाहर जाने दे देगी। ठीक है, तो बढ़िया कौन है यार, यही है ना, इसकी जैसे थोड़ी मुंह उठा के कोई भी अंदर आ रहा है कोई भी बाहर जा रहा है। ठीक है, अब समझो मेरी बात को। अगर मान लेते हैं सेमी, ये जो आपकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, सेल मेम्ब्रेन है, मान लो नहीं होती, मान लो नहीं होती तो बात आती है कौन बचती, सेल वॉल। इसको तो कोई दिक्कत ही नहीं है, कोई चीज अंदर आओ बाहर जाओ। तो दोस्तों अगर अंदर का जो भी खाना पहुंचा था, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट, अगर सारा बाहर निकल जाएगा तो क्या सेल वॉल रोकेगी क्या? उसको कोई फर्क नहीं पड़ता, साने जाने दो। तो सेल की क्या हो जाएगी, डेथ हो जाएगी। तो हमको अंदर कोई ऐसा चाहिए ना जो खाने को रोक सके यार, जो काम की चीज है उसको बाहर नहीं जाने दे। तो सेल मेम्ब्रेन बहुत जरूरी है। तो दोस्तों किसी कोशिका में सेल वॉल पाए जाए या नहीं जाए, सेल मेम्ब्रेन यानी कोशिका झिल्ली आप लोगों को हंड्रेड परसेंट मिलेगी ही मिलेगी। समझ में आ गया क्या? तो ये जो सेल मेम्ब्रेन, प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, इसका नेचर कैसा है आप लोगों का, सेमी परमेबल बोल सकते हो या सेलेक्टिवली परमेबल बोल सकते हो। मतलब कोई चीज को आने देगा, सेलेक्टेड चीजों को, कोई चीजों को नहीं आने देगा। ठीक है क्या सर? टेस्ट सीरीज में science का क्वेश्चन होगा क्या? नहीं दोस्तों, अगर केवल science का होता तो मैं बहुत पहले बना देता। science का नहीं है, मैथ्स भी है, रीजनिंग भी है, जीके भी है। तो बाकी सभी मैंने ऐसे लोग टीम रखी है जो बहुत अच्छे क्वेश्चन बनाए, जिनको बहुत एक्सपीरियंस है। वरना अगर केवल science का ही बनाना होता तो मैं बहुत पहले ही कर देता, मतलब टेस्ट सीरीज लॉन्च है ना। चलिए इसका आंसर बताइए, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बहुत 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 अच्छा क्वेश्चन बताइए। कोशिका के अंदर मौजूद जेली जैसा पदार्थ क्या कहलाता है? तो जैसा कि मैंने आपको बताया, जो हमारी कोशिका होती है इसमें एक लिक्विड होता है ना, एक जेली जैसा सब्सटेंस होता है, तो इसे आप लोग क्या बोलते हैं जल्दी से बताएंगे, साइटोप्लाज्म यानी कोशिका द्रव्य। अब दोस्तों एक बहुत बेहतरीन चीज बता दूं कि मैं आपको, देखो इधर देखो, इधर देखो, देखो जो हमारा, ये मैंने आपको बता दिया, जैसे हमारी cell होती है ना, इसके अंदर न्यूक्लियस भी पाया जाता है, केंद्रक भी पाया जाता है, जो cell के अंदर होने वाली सभी एक्टिविटी को कंट्रोल करता है। इसीलिए हम लोग इस न्यूक्लियस केंद्रक को क्या क्या नाम देते हैं, ब्रेन ऑफ cell यानी कोशिका का मस्तिष्क। दूसरा क्या नाम देते हैं, मैनेजर ऑफ cell, ठीक है। तो ये दो इनको नाम दिया जाता है। तीसरा काम नाम क्या दिया जाता है, कंट्रोलर ऑफ cell. यार कंट्रोल कर रहा है, एक्टिविटी जितनी भी हो रही है कोशिका में, जितनी भी गतिविधियां हो रही है उसको कंट्रोल कर रहा है, तो यार इतनी उपाधि तो देनी पड़ेगी ना। चलो अब आ जाओ, इधर आओ, अब आ जाओ।
आपने बताया सर न्यूक्लियस के बाहर और कोशिका के अंदर एक लिक्विड पाया जाता है, एक जेली जैसा सब्सटेंस पाया जाता है सर, जिसको साइटोप्लाज्म यानी कोशिका द्रव्य बोल रहे हैं। दोस्तों ये बात पूरी तरीके से सही नहीं है, आपको मैंने गलत पढ़ाया है। है सर? फिर सही बता दो आप, सही भी आप ही बताओ, मैं आपको बताता हूँ सही चीज क्या है। आप लोगों को पता है हमारी कोशिका के अंदर क्या क्या पाया जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाता है क्या? बिल्कुल। राइबोसोम पाया जाता है क्या? बिल्कुल। गोल्जी बॉडी पाई जाती है क्या? बिल्कुल। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पाया जाता है क्या? बिल्कुल। लाइसोसोम पाया जाता है क्या? बिल्कुल। तो यार आप लोग ध्यान से देखोगे, जैसे आप सिंपल सी बात समझो, आपने पानी लिया, पानी में थोड़े से पत्थर डाल दिए, थोड़े से मान लो दोस्तों हीरे डाल दिए, थोड़े से मोती डाल दिया, थोड़ा सा कुछ और डाल दिया, तो ये जो सारी चीजें बनी ना, इसको आप साइटोप्लाज्म बोलोगे। तो कोशिका द्रव्य क्या है? कुछ भी नहीं, अंदर का जो लिक्विड है, लिक्विड वाला पार्ट है वो, और ये जो आप लोगों के सेल ऑर्गेनल है ना, कोशिकाएं अलग अलग, उनको मिला के आप लोग साइटोप्लाज्म कोशिका द्रव्य बोल रहे हो। अगर केवल बात करें लिक्विड वाले पार्ट की, तो इसको बोला जाता है साइटोसॉल। समझ गए क्या? मैं आपको फिर से बता रहा हूं, जैसे मान लीजिए आप लोगों ने पानी लिया, पानी में कुछ डाल दिए पत्थर, पानी में मान ली उसी उसी पानी में कुछ आपने मान लीजिए कॉइन डाल दिए, सिक्के डाल दिए, तो ये जो सारी चीजें मिला के आप लोग बोलोगे इसको साइटोप्लाज्म कोशिका द्रव्य बोलोगे। लेकिन जो केवल पानी पानी वाला पार्ट होगा इसको साइटोसॉल बोलोगे। तो केवल जो लिक्विड वाला पार्ट है डेट इज द साइटोसॉल, इसको हम लोग बोलते हैं साइटोसॉल। देखो मैंने डिफरेंस लिखा, लिखा भी है। साइटोसॉल क्या है? कुछ भी नहीं, जो फ्लूइड वाला पार्ट है ना, जो लिक्विड वाला पार्ट है उसको तो साइटोसॉल बोल रहे हो, जबकि साइटोप्लाज्म आप लोग किसको बोल रहे हो? Is a cell component present inside the cell membrane. मतलब ये जो कोशिका झिल्ली है इसके अंदर जो भी चीजें आ रही है ना न्यूक्लियस के बाहर, और ये इधर सारी चीज आ रही है लिक्विड वाला पार्ट, जितने भी कोशिका होंगे सबको मिला के आप लोग क्या बोलोगे? साइटोप्लाज्म बोलोगे। ठीक है, ठीक है, तो करेक्ट आंसर आप लोग का साइटोप्लाज्म हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। चलो, और दोस्तों न्यूक्लियोप्लाज्म क्या होता है? देखिए ये जो न्यूक्लियस होता है ना, इसके अंदर भी एक लिक्विड भरा होता है जिसको आप लोग बोलते हैं न्यूक्लियोप्लाज्म। और जब बाहर वाले लिक्विड साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियोप्लाज्म दोनों को मिला दोगे तो बन जाएगा प्रोटोप्लाज्म। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे बताइए। टेस्ट सीरीज कब लॉन्च होगा दोस्तों? आज हो जाएगा, है ना, आज हो जाएगा, टेंशन मत लो, आज हो जाएगा। चलिए बताइए ब्लू ग्रीन एल्गी क्या है? दोस्तों ध्यान रखेंगे जो कोशिका होती है ना वो दो प्रकार की होती है, एक तो होती है प्रोकैरियोटिक cell और एक होती है यूकैरियोटिक cell.
दोस्तों प्रोकैरियोटिक cell किसमें मिलेगी? जो ज्यादा डेवलप ऑर्गेनिज्म नहीं होते उनमें आपको मिलेगी। क्यों? क्योंकि ये प्रोकैरियोटिक cell है ना, वो खुद ही डेवलप नहीं है। कैसे डेवलप नहीं है? जैसे यूकैरियोटिक के बारे में बताऊं तो उसमें देखो क्या क्या मिलता है। इसमें न्यूक्लियस केंद्रक मिलता है क्या? मिलता है। इसमें माइटोकॉन्ड्रिया मिलता है क्या? बिल्कुल मिलता है। इसमें गोल्जी बॉडी मिलता है क्या? बिल्कुल मिलता है। इसमें एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम अंतःप्रद्रव्य जालिका मिलता है क्या? बिल्कुल। दोस्तों इस बेचारे के पास में न्यूक्लियस यानी केंद्रक भी नहीं है, है तो बहुत टूटा फूटा है, माइटोकॉन्ड्रिया भी नहीं है, गोल्जी बॉडी भी नहीं है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम भी नहीं है। तो यार इनके जो इतने सारे काम थे वो कौन करेगा? कोई नहीं कर पाएगा। यानी प्रोकैरियोटिक कोशिका के काम कार्य ज़्यादा नहीं होते, तो ये वाली कोशिका किसमें पाई जाएगी? जो ज़्यादा डेवलप ऑर्गेनिज्म नहीं होते। यार हम तो काफ़ी डेवलप है, हम तो देखो घूम भी सकते हैं, डांस भी कर सकते हैं, लिख भी सकते हैं, पढ़ भी सकते हैं, घूम भी सकते हैं, और तो और कमेंट सेक्शन में ये भी बोल सकते हैं टेस्ट सीरीज में प्राइस चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे है। तो ऐसा नहीं करना है दोस्तों। आप लोगों को अगर ऑप्शन मिले तो कौन सी कोशिका हम लोग लेना चाहेंगे? यूकैरियोटिक कोशिका। प्रोकैरियोटिक कोशिका उनको दे दो जिनको जीवन में कुछ चाहिए ही नहीं, हम हम कुछ फंक्शन करना ही नहीं चाहते। तो बेसिकली ये वाली कोशिका केवल और केवल बैक्टीरिया में पाई जाती है, जीवाणु। इन बैक्टीरिया की क्या बस की बात है आप बताओ। थोड़ा सा कभी ऐसा करा ना, और भाई बता क्या हाल चाल है, क्या पता दोनों हाथों के बीच में दस पंद्रह बैक्टीरिया मर जाए, क्योंकि वैसे ही कोशिका ऐसी पाई जा रही है जिनके कुछ फंक्शन ही नहीं है, है ना। चलो यूकैरियोटिक कोशिका किसमें मिलेगी दोस्तों? प्लांट में, एनिमल में, अरे सब में मिलेगी यार। बैक्टीरिया को छोड़ के जितने भी आप लोगों के जीव है सभी में क्या मिलेगी? यूकैरियोटिक cell मिलेगी। अब आ जाओ, देखो इधर आओ दोस्तों, मुझे बताओ क्या बैक्टीरिया फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं क्या नहीं कर सकते सर? तभी तो हमारी बॉडी में आता है खाना लेने के लिए और हमको बीमार कर जाते हैं। तो दोस्तों कुछ बैक्टीरिया होते हैं जो फोटोसिंथेसिस कर लेते हैं, उन बैक्टीरिया का नाम क्या है? साइनोबैक्टीरिया है। और ये साइनोबैक्टीरिया दिखने में एक एल्गी के जैसे लगते हैं। एल्गी एक्चुअली में क्या है? प्लांट है एक प्रकार का, लेकिन दिखने में उस एल्गी की तरह लगता है, इसीलिए इसका नाम क्या है? ब्लू ग्रीन एल्गी है। बट एक्चुअली में ये क्या है? एक बैक्टीरिया है। और अगर बैक्टीरिया है तो इसमें कौन सी cell पाई जाएगी? प्रोकैरियोटिक। और ऐसे जीव जिनमें प्रोकैरियोटिक cell पाई जाती है उनको आप लोग बोलते हैं प्रोकैरियोट्स। ठीक है क्या? चले आगे, चलिए बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे बताइए सर। टेस्ट सीरीज में एक्सप्लेनेशन भी होगा ना सॉल्यूशन का, ऑब्वियसली बात है यार, बिना एक्सप्लेनेशन के क्या समझोगे आप। बताइए राइबोसोम किसके लिए जगह है, मतलब राइबोसोम का कार्य क्या है? देखो ये हमारी कोशिका है, दोस्तों पिछली स्लाइड पे मैंने आपको एक चीज बताई थी, देखो इधर आओ, मैंने बोला प्रोकैरियोटिक में ये भी नहीं पाया जाता है ना, ना mitochondria, Golgi body, endoplasmic reticulum, क्या राइबोसोम पाया जाता है कि? बिल्कुल दोस्तों राइबोसोम यहाँ पर मिल जाएगा, यहाँ पर भी आप लोगों को मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पर जो राइबोसोम होता है वो आप लोगों का छोटा मतलब वेल डेवलप नहीं होता। राइबोसोम के दो प्रकार होते हैं, एक है होता है आप लोगों का सेवेंटी एस, एक होता है एटी एस। तो ये जो सेवेंटी एस वाला मिलता है वो आप लोगों को मिलेगा प्रोकैरियोटिक में, एटी एस वाला आप लोगों को कहां पर मिलेगा, यूकैरियोटिक में मिलेगा। क्लियर है क्या? अगर आप लोगों को ध्यान से देखोगे ना तो राइबोसोम को जब जूम करके देखो ना, ऐसे होता है, ये है ना दो पार्ट से मिलकर बना हुआ है। तो अगर आप लोगों से पूछा जाए सेवेंटी एस राइबोसोम में ये जो दो सब यूनिट है वो क्या है, मतलब थर्टी प्लस फोर्टी है या क्या है, आप मुझे बताइए। और अगर मैं आप लोगों से पूछूं एटी एस वाला जो राइबोसोम है ये भी दो तीन दो चीजों से मिलकर बना हुआ है, तो ये वाला कितना है, तो ये होता है फोर्टी एस, ये होता है सिक्सटी एस। यहां पर कितना होता है बताइए, भूल ही गया मैं तो। यहां पर होता है thirty S plus fifty S. अब आप लोग बोलोगे सर मिलके तो अस्सी हो रहे हैं जबकि टोटल सत्तर है। नहीं दोस्तों, इसकी नेमिंग कुछ इस प्रकार से होती है, टेन कॉमन होता है इसमें ना, यहाँ पर ट्वेंटी कॉमन होता है। तो सब यूनिट्स आप लोग ध्यान रखेंगे। अब बात आती है राइबोसोम का कार्य क्या है, तो देखिए हमारी बॉडी में प्रोटीन का निर्माण होता ही है, क्योंकि यार हार्मोन्स भी तो एक प्रकार के प्रोटीन है, एंजाइम भी तो एक प्रकार के प्रोटीन है, तो उनका निर्माण हो रहा है क्या? बिल्कुल हो रहा है। तो ये वाली जो निर्माण होता है कहां पर होता है, राइबोसोम में होता है। तो ribosome is the site of protein synthesis, ठीक है, प्रोटीन के निर्माण की जगह है। चलिए, निम्नलिखित में से कौन एक कोशिकीय जीव है? तो आप लोगों को पता है जितने भी जीव हैं उनमें कोशिका मिलेगी मिलेगी। कोई जीव ऐसे होते हैं जिनमें एक ही कोशिका मिलती है, कोई जीव ऐसी होती होते हैं जो बहुत सारी कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं, दे आर मल्टी सेल्यूलर। तो आप लोगों को मुझे बताना है कौन से जीव ऐसे हैं जो केवल एक कोशिकीय है। तो यार हाथी तो यार इतना बड़ा है, तो यार एक कोशिका तो होगी नहीं, बहुत सारी कोशिका से मिलकर बना होगा। बंदर भी यार इतना बड़ा है, बहुत सारी कोशिकाओं से मिलकर बना होगा। केचुआ भी छोटा नहीं है, थोड़ा इतना बड़ा तो होता ही है कम से कम, तो वो भी बहुत सारी कोशिकाओं से मिलकर बना होगा। अमीबा जो है वो आप लोगों का एक कोशिकीय जीव है। अब आप लोग मुझे एक चीज बताएंगे, जितने भी जीव होते हैं ना उनको उनकी विशेषताओं के आधार पर हम लोग अलग-अलग जगत में रखते हैं। किसी को मोनेरा जगत में रखते हैं, किसी को प्रोटिस्टा जगत में रखते हैं, किसी को कवक जगत में रखते हैं, किसी को प्लांट यानी पादप जगत में रखते हैं, किसी को एनिमल यानी जंतु जगत में रखते हैं। बस आप लोग मुझे ये बताइए अमीबा को आप लोग कहां पर रखोगे? मेरा क्वेश्चन ये है, अमीबा को आप लोग कहां पर रखोगे बताओ, बताओ अमीबा को आप लोग कहां पर रखोगे, कौन से जगत में रखोगे बताओ?
मोनेरा में रखूंगा, प्रोटिस्टा में रखूंगा। देखो यार ऐसे गलती कर रहे हो। परसों ही मैंने आप लोगों को फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन, पांच जगत वर्गीकरण करवाया है शाम को चार बजे वाली क्लास में। मैंने आपको बोला भी था बहुत इंपॉर्टेंट है, पढ़ो। देखो उसके बावजूद गलती कर रहे हो। देखो कोई मोनेरा, शर्म नहीं आ रही तुमको यार, ऐसे सिलेक्शन होगा क्या? तो क्या मतलब इतनी मेहनत करने का आपके लिए बताऊं? आपके लिए शाम को चार बजे बताओ, दो दिन पहले ही मैंने पढ़ाया ना फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन, जो कि इवन मैंने लिखवाया था, दो मार्क्स पक्के यार, उससे क्वेश्चन आते ही आते हैं, फिर भी नहीं पढ़ रहे हो आप लोग। बताओ अभी भी आंसर मोनेरा आ रहा है, किसी का प्रोटिस्टा आ रहा है, अभी भी सबका एक जैसा आंसर नहीं आ रहा। तो यार इसके पीछे क्या कारण हो सकता है? आप पढ़ाई नहीं कर रहे हो। और ये, और अभी पढ़ाई करने का मतलब अगर मान लो आप बोलोगे कि सर मैंने वो वीडियो नहीं देखा था, तो यार वो वीडियो नहीं भी देखा है तो ये चीज़ तो आनी चाहिए यार। आप दो साल से कर क्या रहे हो, तीन साल से कर क्या रहे हो, ये तो बहुत बेसिक चीज़ है। अमीबा तो मान लो ये क्वेश्चन तो आपने कहीं पर भी पढ़ा होगा, जिस जो बिल्कुल मान लो भी नई नया नवेला अगर कोई टीचर बना होगा उससे भी पढ़ा होगा ना, उसने भी पढ़ाया होगा आपको अमीबा के बारे में। तो यार देखो समझो मेरी बात को, ऐसे जीव जिनमें प्रोकैरियोटिक cell पाई जाती है उसको आप लोग मोनेरा जगत में रखोगे। ऐसे जीव जिनमें यूकैरियोटिक cell पाई जाती है और जो यूनिसेलुलर होते हैं यानी केवल एक कोशिका से मिलकर बने होते हैं, ऐसे जीव को आप लोग प्रोटिस्टा जगत में रखोगे। तो अमीबा जो होता है ना वो एक कोशिकीय जीव भी है और इसमें पाई जाने वाली कोशिका का प्रकार यूकैरियोटिक है, इसलिए हम लोग इसको प्रोटिस्टा जगत में रखेंगे यार। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, डीएनए किसका बहुलक है? देखिए मेरी बात को समझिए, आप लोगों को पता है एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स आते हैं। जैसे हो सकता है यार आपके जो आ, आपके जो फेस कट है वो माताजी के जैसे हो या पिताजी के जैसे हो। हो सकता है आप लोगों के बालों का जो कलर है वो पिताजी के जैसे हो, आपकी हाइट मान लीजिए माताजी पे गई हो, या मान लीजिए कोई चीज़ आपकी ऐसी है जो नाना पे गई हो या नानी पे गई हो या दादा पे गई हो, दादी पे गई हो। इसका मतलब क्या है यार, एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में कुछ तो आ रहा है जिसकी वजह से क्या आ रहे हैं, कुछ कैरेक्टर्स आ रहे हैं। तो दोस्तों जो कुछ आ रहा है उसी को आप लोग बोलते हैं जेनेटिक सब्सटेंस, आनुवांशिक पदार्थ, जो क्या कर, कर रहे हैं, आनुवांशिकता के लिए रेस्पॉन्सिबल है। और एक्चुअली में जो चीज आती है एग्जैक्ट उसका नाम क्या है, जीन है। तो आप लोगों से कई बार पूछा जाता है जो हेरिडिटी होती है, आनुवांशिकता होती है, उसकी बेसिक यूनिट क्या है, जीन। क्योंकि अगर जीन आ रहे हैं उसी की वजह से हेरिडिटी, आनुवांशिकता हो रही है, एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में कैरेक्टर्स आ रहे हैं। तो अब आप लोग समझिए सर ये क्वेश्चन डीएनए का था, आप कहां पर ले गए, समझो मेरी बात को। देखो हमारी जो कोशिका होती है ना, कोशिका के अंदर पाया जाता है न्यूक्लियस, केंद्रक। केंद्रक के अंदर ऐसे कुछ धागे जैसे स्ट्रक्चर होती है जिसे आप लोग बोलते हैं क्रोमोसोम। ये बात आप लोग जानते हैं दोस्तों। क्रोमोसोम एक्चुअली किससे मिलकर बना होता है, डीएनए प्लस एक प्रोटीन होता है जिसका नाम है हिस्टोन प्रोटीन। क्लियर है क्या?
समझ में आ गई? अगर बात करें ये जो डीएनए वो एक पॉलीमर है, बहुलक है। बहुलक होने का मतलब क्या है? जो बहुत छोटी छोटी चीजों से मिलके बना हो। तो ये जिन छोटी छोटी चीजों से मिलके बना होता है इसे आप लोग बोलते हैं मोनोमर यानी एकलक। तो अगर आप लोगों से पूछा जाए डीएनए का जो मोनोमर है, एकलक है, इसका नाम क्या है दोस्तों? इसका नाम है न्यूक्लियोटाइड। क्या नाम है? अरे बोलो ना यार, न्यूक्लियोटाइड है। अब ये न्यूक्लियोटाइड भी तो किसी ना किसी चीज से मिलके बना होगा। अगर आप लोगों से पूछा जाए ये एक न्यूक्लियोटाइड किससे मिलके बना होता है, तो दोस्तों न्यूक्लियोटाइड मिलके बना होता है बेस यानी कुछ क्षार, नाइट्रोजन, नाइट्रोजन युक्त क्षार होता है। शुगर, शुगर किसको बोलते हो? कार्बोहाइड्रेट का ही दूसरा नाम शुगर होता है। तो आप लोगों को कोई कार्बोहाइड्रेट ऐसी होती है जिसमें पांच कार्बन पाए जाते हैं, किसी में छह पाए जाते हैं, किसी में किसी में ग्यारह, किसी में क्या। तो अगर आप लोगों से पूछा जाए कि जो न्यूक्लियोटाइड में जो शुगर पाई जाती है, जो कार्बोहाइड्रेट पाई जाती है, वो कितने कार्बन वाली होती है? पांच कार्बन वाली होती है। और उसका फॉर्मूला क्या है? C five H ten O five. और ऐसी कार्बोहाइड्रेट जिसमें पांच कार्बन पाए जाते हैं उसे आप लोग क्या बोलते हैं? पेंटोज। तो अगर आप लोगों से बोला जाए कि कौन सी कार्बोहाइड्रेट पाई जाती है, कौन सी शुगर पाई जाती है, तो आप लोग बोलेंगे पेंटोज शुगर पाई जाती है, साथ में फॉस्फेट ग्रुप पाया जाता है। तो ये एक न्यूक्लियोटाइड इन तीन चीजों से मिलकर बना होता है। अगर इस बेस प्लस शुगर में से फॉस्फेट हटा दे, या मैं बोलूं न्यूक्लियोटाइड में से अगर फॉस्फेट हटा दे, तो जो ये दो चीजें बचेगी इनको मिला के आप लोग बोलोगे न्यूक्लियोसाइड। ठीक है, अब आ जाओ। तो डीएनए किसका, किससे मिलकर बना हुआ है? न्यूक्लियोटाइड से मिलकर बना हुआ है, है? न्यूक्लियोटाइड से मिलकर बना हुआ है। क्लियर है क्या? कोई परेशानी? चलो आ जाओ आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे। और बताओ दोस्तों, पढ़ाई वगैरह अच्छी चल रही है, कोई दिक्कत तो नहीं आ रही? सर जी मॉक टेस्ट का डिस्कशन यूट्यूब पर होगा क्या? नहीं दोस्तों, जब आप लोग टेस्ट देंगे ना टेस्ट सीरीज में, तो लास्ट में जब आप सबमिट करेंगे ना, वहां पर आपके सारे सॉल्यूशन आ जाएंगे कि आपके ये वाले करेक्ट थे, ये इनकरेक्ट थे, ये अनअटेम्प्टेड, अनअटेम्प्टेड थे, ये जीके के क्वेश्चन है, ये science के हैं, ये मैथ्स के हैं, ये रीजनिंग के हैं। समझ रहे बात को मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ? तो आप लोग ऐसे मतलब पूरा एनालिसिस आ जाएगा कि यार आपके ये गलत थे, ये सही थे। तो बिल्कुल इसलिए तो मैं टाइम ले रहा हूँ प्रॉपर यार, जिससे आप लोग को सारी अच्छी चीज़ मिले। जैसे आप लोगों को पता है जो अपना कोर्स था वीडियो कोर्स है, देखो कितना शानदार है, क्योंकि हर एक चीज़ यार इतनी मेहनत से बनाई जा रही है, एक भी पॉइंट उसमें छोड़ा नहीं जा रहा। ठीक है, तो पैलेडे कण निम्नलिखित में से किस कोशिकांग का दूसरा नाम है? देखिए दोस्तों बात को समझिए, अगर हम लोग बात करें हमारी कोशिका, तो कोशिका के अंदर क्या क्या पाए जाते हैं?
इसका आंसर क्या होगा बताओ। देखो एक्चुअली में कोशिका के अंदर क्या पाए जाते हैं, छोटे छोटे से कण जैसे स्ट्रक्चर थे जिसको नाम दिया गया पैलेडे कण या पैलेडे ग्रेनुअल्स या पैलेडे पार्टिकल्स। क्यों? क्योंकि इनकी डिस्कवरी करी थी दोस्तों पैलेडे नामक साइंटिस्ट ने। बट बाद में इन्हीं कण को, इन्हीं पैलाडे पार्टिकल को क्या नाम दिया गया, राइबोसोम नाम दिया गया। तो राइबोसोम कुछ भी नहीं है, पैलाडे कण का ही आपका दूसरा नाम है। चलिए अच्छा क्वेश्चन है, बताइए टेस्ट सीरीज कब लॉन्च होगी दोस्तों? आज हो जाएगी है ना, मतलब आज से लेट नहीं करूंगा मैं, आई प्रॉमिस यू। निम्नलिखित में से किसमें वास्तविक न्यूक्लियस यानी केंद्रक नहीं पाया जाएगा? देखो मैंने अभी अभी आप लोगों को बताया यार, कोशिका दो प्रकार की होती है दोस्तों। कौन सा दो प्रकार है? एक प्रोकैरियोटिक, एक यूकैरियोटिक। दोस्तों मैंने आपको यह बताया था प्रोकैरियोटिक कोशिका कौन सी होती है जिसमें न्यूक्लियस यानी केंद्रक नहीं पाया जाता, और पाया भी जाता है तो टूटा फूटा पाया जाता है, उसका एक प्रॉपर स्ट्रक्चर नहीं होता। एक उसको हम लोग बोलेंगे फॉल्स न्यूक्लियस, असत्य केंद्रक, क्योंकि यार जो केंद्रक की खासियत होनी चाहिए वो है ही नहीं, तो उसको झूठा बोल दे क्या बोल दो। जबकि यूकैरियोटिक cell आप लोग किसको बोलोगे, ऐसी कोशिका जिसमें आप लोगों को एक वेल डेवलप्ड न्यूक्लियस, एक सुविकसित केंद्रक मिलेगा। इसे आप लोग ट्रू न्यूक्लियस भी बोलते हैं, एक सत्य केंद्रक भी बोलते हैं, एक वास्तविक केंद्रक भी बोलते हैं। तो वास्त ट्रू न्यूक्लियस किसमें नहीं पाया जाता, यानी कौन सा ऐसा है जिसमें प्रोकैरियोटिक cell पाई जाती है, क्योंकि प्रोकैरियोटिक cell वाले में ट्रू न्यूक्लियस आपको नहीं मिलेगा। तो प्रोकैरियोटिक cell केवल और केवल बैक्टीरिया जीवाणु में पाई जाती है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए दोस्तों इसका आंसर बताएंगे, राइबोसोम किसके बने होते हैं? तो जो मैंने आपको बताया ना, हमारी कोशिका के अंदर जो राइबोसोम पाए जाते हैं ना, राइबोसोम, राइबोसोम ये छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं, तो ये किसके बने होते हैं? आरएनए प्लस प्रोटीन के बने होते हैं। Correct answer option number C हो जाएगा। दोस्तों मेरा एक क्वेश्चन है यार, आपके इस कोशिका के अंदर बहुत सारी चीजें पाई जाती है, तो आप लोग बता सकते हो कि सबसे छोटा कोशिकांग कौन सा होता है? सबसे छोटा कोशिकांग कौन सा होता है? तो सबसे छोटा कोशिकांग जो होता है वो होता है आपका राइबोसोम। और अगर आप लोगों से पूछा जाए सबसे बड़ा कोशिकांग कौन सा होता है, तो आप लोग बोलेंगे न्यूक्लियस यानी केंद्रक। दोस्तों एक चीज मैं और बता दूं कि आपको, आपकी इजाजत हो तो बिल्कुल सर बताओ, बिल्कुल इजाजत है। देखो दोस्तों जो न्यूक्लियस होता है ना, न्यूक्लियस के चारों ओर एक मेम्ब्रेन, एक झिल्ली पाई जाती है जिसको आप लोग बोलते हैं न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, और हिंदी में आप लोग इसको बोलते हैं केंद्रक झिल्ली। समझ में आ गया? अगर आप लोगों से पूछा जाए कि क्या राइबोसोम के चारों ओर कोई मेम्ब्रेन, कोई झिल्ली पाई जाती है क्या, आप लोग बोलोगे कि नहीं, राइबोसोम के चारों ओर कोई भी झिल्ली नहीं पाई जाती। तो आप लोगों से कई बार यह पूछा जाता है सबसे छोटा, सबसे छोटा झिल्ली युक्त कोशिकांग कौन सा होगा? मेम्ब्रेन बाउंड सेल ऑर्गेनेली कौन सा होगा? झिल्ली युक्त कोशिकांग मतलब जिसमें झिल्ली हो और सबसे छोटा हो। तो आप लोग यहां पर गलती से राइबोसोम क्लिक मत कर देना यार, क्योंकि राइबोसोम सबसे छोटा है नो डाउट, लेकिन इसके चारों ओर कोई मेम्ब्रेन, कोई झिल्ली नहीं पाई जाती। तो इसके बाद में फिर कौन सा आएगा दोस्तों? लाइजो, लाइसोसोम है जो छोटा है और साथ में झिल्ली भी पाई जा रही है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? लाइसोसोम हो जाएगा। दोस्तों समझ में आ गया मैं क्या बोलना चाह रहा हूं? समझ में आ गई बात को? ठीक है, चलिए इसका आंसर बताइए। और यार देखो चौवालीस सौ लोग देख रहे हैं, लाइक नहीं करते बस, है ना, इतने कंजूस बन के बैठे हो, पता नहीं कहाँ जाओगे यार। एक एक लाइक तो करो, शेयर तो करो दोस्तों को। चलो निम्नलिखित, और ऐसे रोज कमेंट करते हो सर हम आपके साथ में, टेंशन मत लो, science Magnet को यहाँ पहुंचा देंगे, वहां पहुंचा देंगे, लाइक करते नहीं हो, बातें करा लो बड़ी बड़ी। चलो आ जाओ इधर। निम्नलिखित में से कौन सी संरचना प्रोकैरियोटिक कोशिका में नहीं पाई जाती है? दोस्तों प्रोकैरियोटिक कोशिका में सर न्यूक्लियस नहीं मिलता, केंद्रक नहीं मिलता। तो दोस्तों जब न्यूक्लियस ही नहीं मिलेगा तो इसके चारों ओर की जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है, जो केंद्रक झिल्ली है, वो मिलेगी क्या नहीं मिलेगी? Correct answer option number C हो जाएगा। जबकि मैंने बताया राइबोसोम आप लोगों को मिलता है। सर सेल वॉल मिलती है क्या? अरे यार दोस्तों बैक्टीरिया में पाई जाती है ना प्रोकैरियोटिक कोशिका, तो हाँ बैक्टीरिया में सेल वॉल मिलती है, कोशिका भित्ति मिलती है। तो अगर आप लोगों से पूछा जाए बैक्टीरिया में अगर मिलती है कोशिका भित्ति मिलती है अगर जीवाणु में, तो वो सेल वॉल किसकी बनी होती है? आप लोग बोलोगे पैक्टिन। सर ये पैक्टिन क्या होता है दोस्तों? ये मिक्सचर होता है प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट का। सर अभी 2018 में क्वेश्चन पूछा गया था ना, उसमें ऑप्शन में पैक्टिन नहीं था, फिर उसको मैं फिर मैं कौन सा टिक करके आता? तो आप टिक करके आते पेप्टिडोग्लाइकन। पेप्टिडोग्लाइकन स्पेलिंग क्या है? G L Y C O N, ठीक है। क्यों करके आते? Glycan is short form of glycogen and that is the carbohydrate. तो ये भी आपको ये बता रहा, जा रहा है कि ये प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट से मिलकर बना होता है, ठीक है। चले आगे, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे बताएंगे। सर science में प्रश्न आते हुए भी गलत हो जाते हैं। दोस्तों देखो सबके साथ में होता है ना, परेशान मत हुआ करो। देखो गलती हो रही है तो बस आप ये देखो, उसको अपने सर पे मत हावी होने दो। जब आप लोग टेस्ट दोगे ना, जैसे मैं आपको बताऊं टेस्ट सीरीज लॉन्च कर रहा हूं मैं, तो जब टेस्ट दोगे कोई बात नहीं, आपके 100 में से मान लो 50 ही आए या 40 ही आए, तो यार उससे डरना नहीं है। आप ये देखिए 60 गलत क्यों हुए। हो सकता है यार आप लोगों ने बहुत माइनर मिस्टेक करी हो, तो अच्छी बात है ना, आपने टेस्ट दे लिया जिससे आप लोगों को पता पड़ गया कि हाँ भाई ये मैं मिस्टेक करता हूं या करती हूं। अगर ये मिस्टेक आप अभी नहीं पकड़ते तो ये जाके एग्जाम में होती है आप लोगों की। तो मॉक टेस्ट आप लोग को लिए देना दोस्तों बहुत जरूरी है, इससे आप लोग अपनी गलतियां पकड़ते हो और ऑब्वियसली नई चीजें भी सीखते हो, है ना। चलो आ जाओ।
लाइसोसोम किससे उत्पन्न होता है बताओ। देखो मैंने आपको बताया ना कि हमारे कोशिका के अंदर लाइसोसोम नाम की भी कोई चीज पाई जाती है। तो यार जब भी कोई कोशिका बन रही होती है तो सबसे पहले कौन सा कोशिकांग बनता है? सबसे पहला जो कोशिकांग बनता है वो माइटोकॉन्ड्रिया बनता है, क्योंकि यार बेसिकली जो एनर्जी वाला कोशिकांग है वो यही तो है। तो इसके पास में एनर्जी होगी, फिर बाकी इस एनर्जी से बाकी की चीजें बनेगी ना। तो लाइसोसोम किससे बनता है दोस्तों? जो गोल्जी बॉडी होती है ना, इसी का ये पार्ट टूट टूट के टूट टूट के क्या बनाता है? लाइसोसोम बनाता है। तो करेक्ट आंसर आप लोग का हो जाएगा गोल्जी बॉडी या गोल्जी काय या गोल्जी एपेरेटस बोल सकते हो, बहुत सारे नाम है यार इसके। ठीक है, ठीक है। अब एक चीज आप लोग ध्यान से समझिएगा कि जो कोशिका के अंदर हमारा जो लाइसोसोम पाया जा रहा है, क्या इसकी संख्या एक ही होती है क्या? अरे नहीं, बहुत सारे हो सकते हैं यार। देखो देखो ये बैठा लाइसोसोम, देखो ये बैठा लाइसोसोम, देखो ये बैठा लाइसोसोम, देखो ये बैठा लाइसोसोम। सेम हम लोग को लगता है कि जो माइटोकॉन्ड्रिया होता है वो भी एक होता है। देखो कितने सारे हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, देख पा रहे हो आप लोग? तो बस मैं एक, एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग के लिए बता रहा हूं। आप लोगों को लगता है कि कोशिका में एक ही माइटोकॉन्ड्रिया होता है या एक ही राइबोसोम होता है, ऐसा नहीं है। अब देखो समझ लो मेरी बात को, प्लीज समझो। ये रही गोल्जी बॉडी, कोई बात नहीं आप नहीं पहचान रहे, मैंने ऐसे बना दिया, लो ये है गोल्जी बॉडी। तो दोस्तों इस गोल्जी बॉडी से कुछ डेवलप होता है कली का जैसा, जिसे आप लोग बोलते हैं बड़। तो ये आप लोगों के अलग होके क्या बनाता है? लाइसोसोम बनाता है। तो अगर आप लोगों से पूछा जाए कि Golgi body, Golgi complex, Golgi apparatus से जो लाइसोसोम बन रहा है वो कौन से मेथड से बन रहा है? वो बडिंग मेथड से बन रहा है, जिसे आप लोग हिंदी में बोलते हैं मुकुलन। क्या बोलते हैं? मुकुलन बोलते हैं। समझ में आ गई बात को? क्लियर है? चले आगे आ जाओ, जल्दी से बताएंगे। पादप कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? तो जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया, हमारे में तो सेल वॉल होती नहीं है, एनिमल्स में तो होती नहीं है, प्लांट में मिल जाएगी क्या? बिल्कुल। तो प्लांट की जो सेल वॉल होती है, सबसे आउटर जो लेयर होती है वो किसकी बनी होती है? सेल्यूलोज की बनी होती है। और दोस्तों क्या फंगस में भी पाई जाती है क्या सेल वॉल? कवक में भी पाई जाती है क्या? बिल्कुल सर, कवक में भी मिलती है। तो कवक की सेल वॉल जो बनी होती है वो किसकी बनी होती है? काइटिन की बनी होती है। किसकी बनी होती है? काइटिन की बनी होती है। सर मुझे बताओ, जो बैक्टीरिया होता है जिसे आप लोग हिंदी में जीवाणु बोलते हैं, क्या सर उसमें भी सेल वॉल पाई जाती है कि? बिल्कुल, मैंने अभी बताया वो किसकी बनी होती है, पेप्टिडोग्लाइकन की बनी होती है, जिसको आप लोग पेक्टिन के नाम से भी जाने जाते हो। ठीक है, करेक्ट आंसर आप लोग का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। बताओ कौन सी ऐसी कोशिका है जिसमें माइटोकॉन्ड्रिया नहीं पाया जाता?
ठीक है। तो यार आपके ब्लड की जो आरबीसी होती है ना, उसमें आप लोगों को न्यूक्लियस भी नहीं मिलेगा, माइटोकॉन्ड्रिया भी नहीं मिलेगा। तो correct answer option number A. तो दोस्तों कोशिका की जो चीजें होनी चाहिए थी वो है ही नहीं, तो इसको कोशिका बोलना सही रहेगा क्या? तो इनको हम लोग लाल रक्त कोशिका का ही दूसरा नाम क्या है, लाल रक्त कणिका। रेड ब्लड सेल का ही दूसरा नाम क्या है, रेड ब्लड कॉर्पसुकल। दूसरा नाम क्यों रखना पड़ा यार, ये बोलते हैं हम सेल है, हम कोशिका है, हमारा नाम दो कोशिका। अरे तुम्हारा नाम तो दे देंगे, तुम्हारे में ना न्यूक्लियस है ना तुम्हारे में माइटोकॉन्ड्रिया है, कैसे नाम दे? नहीं तो हम आज से तुम्हारा नाम चेंज कर रहे हैं, तुम्हारा नाम क्या है, और ये नाम योगी जी ने नहीं करा, बस ध्यान रखना। तो इनका नाम आरबीसी की जगह एक नाम से और जाना जाता है, रेड ब्लड कॉर्पसुकल, जिनसे इनको बताया जा सके कि नहीं, जो सेल वाली चीज़ होनी चाहिए थी कोशिका वाली तुम्हारे में नहीं है, इसलिए तुम्हारा नाम हम चेंज कर रहे हैं। बताओ सर, जब मैं पढ़ने बैठता हूँ तो मुझे काम आ जाता है, तो ये दुनिया में हर किसी व्यक्ति के, जब मैं पढ़ाने बैठता हूँ मेरे पास भी आता है काम, दोस्तों के फ़ोन आ जाते हैं कि चलो बाहर आज बहुत दिन हो गए, दो तीन महीने हो गए मिले हुए। जब पढ़ाने बैठता हूँ मम्मी जी का आ जाता है, ये चाय पत्ती ला दे, दूध ला दे, तो काम सबके पास में आता है। आपको काम को प्रायोरिटाइज करना पड़ेगा, प्रायोरिटी देनी पड़ेगी कि कौन आपके लिए ज़रूरी है। अभी मेरा मार्केट से दूध लाना ज़रूरी है, यहाँ पर आपके लिए पढ़ाना ज़रूरी है। तो आई थिंक आपका भी आंसर सेम होगा कि नहीं सर पढ़ाना ज़रूरी है, तो दूध तो क्या है सर आ जाएगा, बिना चाय पिए रह जाना आज। लेकिन इस क्लास के पीछे कितने बच्चों का करियर है वो इंपॉर्टेंट है ना। तो आप कभी जब पढ़ने बैठ रहे हो, अगर दो चार काम आ रहे हैं, प्रायोरिटी बना लो यार। आपको लगता है आपकी पढ़ाई से इंपॉर्टेंट कुछ ज़्यादा काम है तो जाओ वो काम करके आओ, दिमाग में क्या रख के बैठो कि नहीं वो काम आ गया, काम आ गया। अंतःप्रद्रव्यी जालिका सतह पर मौजूद डैश के कारण खुरदरे होते हैं। देखिए जैसे आपको मैंने बताया कि यार कोशिका के अंदर बहुत सारे कोशिकांग पाए जाते हैं, वैसे ही आप लोगों के एक चीज और पाई जाती है जिसे आप लोग बोलते हैं एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, और हिंदी में अंतःप्रद्रव्यी जालिका। ऐसे होती है, ऐसे होती है ना, जालिका टाइप में। तो देखिए कुछ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होती है जिनके सरफेस पे राइबोसोम पाए जाते हैं। तो अगर इनके सरफेस पे राइबोसोम पाए जाएंगे तो हाथ लगाओगे तो आपको खुरदरी लगेगी ना। तो इस वाले एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को आप लोग बोलते हैं रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। और कुछ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम ऐसे होंगे, कुछ अंतर्प्रद्रव्यी जालिका ऐसे होगी जिनके सरफेस पे राइबोसोम नहीं पाए जाएंगे, तो हाथ लगाओगे तो कैसे लगेंगे, सॉफ्ट लगेंगे। तो अंतर मौजूद डैश के कारण खुरदरे होते हैं, तो उस पर क्या पाया जाता है, राइबोसोम पाया जाता है। Correct answer option number D हो जाएगा। चलिए आंसर बताएंगे। सर एक दिन में कितना मॉक टेस्ट लगाना चाहिए? वैसे कायदे की बता दूं एक सफिशिएंट है ना, क्योंकि आपको बाकी चीजें भी तो रिवीजन करनी होती है ना। निम्नलिखित में से कौन सा कोशिकांग पादप और जंतु कोशिका दोनों में मौजूद है, बताइए।
निम्नलिखित में से कौन सा कोशिकांग पादप और जंतु कोशिका दोनों में मौजूद है? दोस्तों सेल वॉल कोशिका भित्ति प्लांट में तो मिल रही है बट हमारे में नहीं मिल रही। दोस्तों इस बार एनटीपीसी सीबीटी वन 2019 में क्वेश्चन आया कि जो प्लांट cell होती है और एनिमल cell होती है, इनमें से साइज किसका बड़ा होता है। चलो इस क्वेश्चन को एक बार के लिए होल्ड रखिए, आप मुझे इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। इस बार के एनटीपीसी सीबीटी वन में क्वेश्चन पूछा गया कि प्लांट cell या एनिमल cell किसका साइज बड़ा होता है। चलो आप कॉमन सेंस लगा के बताओ क्या होना चाहिए आंसर, बताओ, बताइए क्या आंसर आपका होना चाहिए। अब प्लीज आप ऐसे मत सोचना सर प्लांट तो देखो कितना बड़ा होता है, हम तो देखो छोटे से हैं। तो भाई कुछ प्लांट ऐसे भी होते हैं जो छोटे छोटे भी होते हैं ना, बिल्कुल जैसे गुलाब का पौधा है, आपकी हाइट के कंपैरिजन में तो वो छोटा है ना। तो आप बस मुझे बताइए क्या होना चाहिए उसका, प्लीज एक प्रॉपर एक्सप्लेनेशन दीजिए sir, this is the reason कि ये कारण की वजह से प्लांट cell बड़ी होती है या एनिमल cell बड़ी होती है, आप मुझे ये बताइए। ठीक है, देखो मैं आपको समझाता हूँ क्यों। देखो हमारी जो कोशिका होती है ना, इसमें कुछ खाली स्पेस होता है जिसे आप लोग बोलते हैं वैक्यूल, हिंदी में आप लोग बोलते हैं रिक्तिका, रिक्तिका, और इसको आप लोग रसधानी के नाम से भी जानते हैं। किस नाम से? रसधानी के नाम से भी जानते हैं। कहानी क्लियर है क्या? ठीक है। अब क्या करें सर, अब क्या करें दोस्तों? एनिमल cell में जो वैक्यूल होती है या तो नहीं होती, होती है तो बहुत कम साइज होता है, जबकि प्लांट cell में जो ये वैक्यूल होती है, रिक्तिका होती है, इसका साइज काफी बड़ा होता है। तो अगर यह खाली स्पेस इतना बड़ा है तो माइटोकॉन्ड्रिया को साइड में आना पड़ेगा, न्यूक्लियस को साइड में आना पड़ेगा, तो अल्टीमेटली साइज क्या होगा, प्लांट cell का बड़ा होगा। ये चीज मैंने आपको क्यों बताई है, क्योंकि यहां से मैं दो क्वेश्चन निकालने वाला हूं जो इस बार आप लोगों के एनटीपीसी सीबीटी टू में पूछे गए। पूछा यह गया वैक्यूल में चारों ओर क्या लेयर पाई जाती है, मतलब खाली स्पेस क्या एक लेयर से घिरा होता है क्या? बिल्कुल। तो इस लेयर का नाम क्या है? इस लेयर का नाम है टोनोप्लास्ट। बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लीज आप लोग ध्यान रखिएगा। अगर आप लोगों से पूछा जाए रसधानी या रिक्तिका जिस सतह से घिरा होता है उस सतह का नाम क्या है? टोनोप्लास्ट है। कहानी क्लियर है? ठीक है सर। इस वैक्यूल का काम क्या होता है? देखो मेनली काम प्लांट में होता है, क्योंकि आप लोगों को पता है प्लांट फोटोसिंथेसिस करते हैं, फूड बनाते हैं, तो फूड स्टोर भी तो रहना पड़ेगा, क्योंकि ऐसा तो है नहीं रात को जब इच्छा हो फोटोसिंथेसिस कर ले, तो बेसिकली फूड का स्टोरेज करते हैं, और प्लांट में फूड का स्टोरेज ज़्यादा होता है, डेट्स वाई इनकी वैक्यूल रिक्तिका का साइज ज़्यादा है। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं क्लोरोप्लास्ट। दोस्तों क्लोरोप्लास्ट क्या होता है? आप ये मान लीजिए वो जगह जहां पर फोटोसिंथेसिस हो रहा है, क्या हमारे पास में क्लोरोप्लास्ट है क्या? नहीं है, तभी तो फोटोसिंथेसिस नहीं हो रहा। तो क्लोरोप्लास्ट आप लोगों के केवल और केवल प्लांट cell में प्रेजेंट है। सेल वॉल केवल और केवल प्लांट cell में प्रेजेंट है। माइटोकॉन्ड्रिया प्लांट cell में भी है, एनिमल cell में भी है। लाइसोसोम आप लोगों के मेजरली एनिमल cell में ही आप लोगों को मिलेगी। और इस लाइसोसोम का कार्य क्या होता है? इसको सुसाइडल बैग बोलते हैं। चलो अभी आगे क्वेश्चन कराएंगे उसमें क्लियर हो जाएगा। ठीक है, चलिए बताएंगे।
ठीक है, निम्न में से कोशिका भित्ति किसमें पाई जाती है? दोस्तों ह्यूमंस में पाई जाती है कि नहीं? जितने भी एनिमल्स है नहीं पाई जाती है, and humans are also animals. ठीक है, तो ये तो नहीं होगा। माइकोप्लाज्मा क्या है दोस्तों? ये सबसे छोटा बैक्टीरिया है। तो अगर सबसे छोटा बैक्टीरिया है, निम्न में कोशिका भित्ति पाई जाती है? अच्छा, बड़ी शानदार क्वेश्चन है, बताओ, मैं नहीं बताऊंगा इसका आंसर, बताओ। देखो दोस्तों माइकोप्लाज्मा क्या है? ये सबसे छोटा बैक्टीरिया है, सबसे छोटा जीवाणु है। और क्या बैक्टीरिया में सेल वॉल पाई जाती है क्या? बिल्कुल पाई जाती है सर, आप ही ने तो बताया पेप्टिडोग्लाइकन की बनी होती है या पैक्टिन की बनी होती है। दोस्तों बिल्कुल मैंने सही बात बताई, जितने भी बैक्टीरिया होते हैं सेल वॉल पाए जाते हैं, बस एक बैक्टीरिया ऐसा है जिसमें सेल वॉल नहीं पाई जाती और ये माइकोप्लाज्मा है। तो आपका बात सही है, ये बैक्टीरिया है, बट ये इकलौता ऐसा बैक्टीरिया जिसमें सेल वॉल नहीं पाई जाती, तो इसमें भी नहीं मिलेगी। मशरूम क्या है? एक प्रकार का फंगस है, कवक है, और मैंने आपको बताया यस फंगस में सेल वॉल पाई जाती है। तो करेक्ट आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए इसका आंसर आप लोग बताएंगे। निम्नलिखित कोशिकांग पर आप लोगों को विचार करना है। तीन आप लोगों को कोशिकांग दिए हुए हैं, mitochondria, chloroplast and third one is endoplasmic reticulum. तो आप लोगों को बताना है इनमें से सेमी ऑटोनॉमस ऑर्गेनल कौन है, अर्ध स्वायत्त कोशिकांग कौन से हैं, ये आप लोगों को बताना है। देखो समझे बात को, समझो। देखिए दोस्तों ये हमारी कोशिका है, ठीक है सर। इस कोशिका के अंदर न्यूक्लियस केंद्रक पाया जाता है क्या? बिल्कुल, मैंने आपको बताया न्यूक्लियस के अंदर क्रोमोसोम्स होते हैं, उस क्रोमोसोम जो होता है वो डीएनए का बना होता है। और डीएनए यार बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो मैंने बताया ना कि जो ट्रांसफर्स होते हैं एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में कैरेक्टर्स, कुछ गुण, वो जीन की वजह से होता है। एक्चुअली जीन क्या होता है, डीएनए के ही कुछ सेगमेंट्स होते हैं। तो आप बोल सकते हो डीएनए बहुत इंपॉर्टेंट है यार। तो यार हमारे जो डीएनए पाया जाता है वो न्यूक्लियस में पाया जाता है, लेकिन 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 हमारा जो माइटोकॉन्ड्रिया होता है ना, ये भी क्या करता है, इसमें भी आपको डीएनए मिल जाएगा। तो जिनके पास में डीएनए होता है यार, वो अपने आधे से ज़्यादा काम खुद ही कर लेंगे, मतलब बहुत खतरनाक चीज़ है उनके पास में। तो ऐसे कोशिकांग न्यूक्लियस के अलावा, केंद्र के अलावा जिनमें डीएनए पाया जाता है, उन्हें आप लोग सेमी ऑटोनॉमस ऑर्गेनल बोलते हैं। तो एक तो दोस्तों माइटोकॉन्ड्रिया में मिल जाएगा। दूसरी चीज बात बताऊं मैं, प्लांट की जो सेल होती है ना, पादप की जो कोशिका होती है, उसमें जो पाया जाता है ना आ, क्लोरोप्लास्ट, उसमें भी क्या मिला मिलेगा, क्या मिलेगा, उसमें भी आपको डीएनए मिल जाएगा। तो ये भी आपका सेमी ऑटोनॉमस ऑर्गेनल है। यार एक बार चार्जर कनेक्ट करूं, ठीक है। तो आपका करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा, वन एंड टू हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे चलिए, डीएनए का स्ट्रक्चर किसने दिया?
बहुत अच्छा क्वेश्चन है, समझो मेरी बात को। देखो दोस्तों, ये जो हमारा cell है, कोशिका है, कोशिका के अंदर पाया जाता है न्यूक्लियस यानी केंद्रक। न्यूक्लियस के अंदर जो एसिड पाया जाता है उसको बोलते हैं न्यूक्लिक एसिड। केंद्रक के अंदर जो अम्ल पाया जाता है उसको बोलते हैं केंद्रक अम्ल। तो अगर आप लोगों से पूछा जाए कि न्यूक्लिक एसिड कितने प्रकार के होते हैं दोस्तों, डीएनए भी एक प्रकार का न्यूक्लिक एसिड है क्योंकि ये भी उसमें पाया जाता है, आरएनए भी एक प्रकार का न्यूक्लिक एसिड है। तो अगर आप लोगों से पूछा जाए न्यूक्लिक एसिड की खोज किसने करी, तो आपका आंसर हो जाएगा फ्रेडरिक मिशर। चाहे वो डीएनए, अब और आपसे पूछे डीएनए की खोज किसने करी है, डीएनए भी तो एक प्रकार का न्यूक्लिक एसिड है, तब भी आंसर फ्रेडरिक मिशर आएगा। आरएनए की खोज किसने करी, तब भी आपका आंसर फ्रेडरिक मिशर आएगा। लेकिन आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है डीएनए का स्ट्रक्चर किसने दिया। दोस्तों एक्चुअली में डीएनए का स्ट्रक्चर होता है ना, वो ऐसा होता है, ऐसा डबल हेलिकल होता है आप लोगों का, इस टाइप का। तो ये स्ट्रक्चर के बारे में किसने बताया, वॉटसन एंड क्रिक ने बताया। तो करेक्ट आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा करेक्ट आंसर। ठीक है, चलिए, एक विशिष्ट कार्य करने वाली समान कोशिकाओं के समूह का नाम क्या है? दोस्तों हम लोग बोलते हैं कोशिकाओं के समूह को उत्तक बोलेंगे। अरे यार कैसे उत्तक बोल दोगे? जैसे मान लो एक तो आपने अपने हाथ की कोशिका ली, एक आपने अपने लीवर की कोशिका ली, एक आपने ब्रेन की कोशिका ली, एक आपने छोटी हाथ की कोशिका ली, तो इन कोशिकाओं के समूह को उत्तक बोल दोगे कि नहीं दोस्तों? इन उत्तक कब बोलेंगे? जब इन सभी कोशिकाओं के कार्य एक जैसे हो, इनके स्ट्रक्चर एक जैसे हो यार। तो ब्रेन की कोशिका का कार्य अलग है, आपके हाथ की कोशिका का कार्य अलग है, कैसे आप लोग इनको सबको मिला के उत्तक बोल दोगे? तो उत्तक आप लोग तभी बोलोगे जब कार्य उन सभी कोशिकाओं का विशिष्ट हो, एक पर्टिकुलर एक स्पेसिफिक कार्य हो, सेम हो। तो करेक्ट आंसर आप लोग का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, टिश्यू। चलिए सबसे छोटी कोशिका, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ, I am sure आप लोग अच्छा इसका जवाब देंगे। ठीक है दोस्तों, कल चार बजे वाली क्लास में एक डीएनए और आरएनए पे डिटेल पे क्लास ले लूँ क्या? जैसे आपको पता है रोज मैं बीस पच्चीस मिनट की क्लास ले रहा हूँ, जिसमें बहुत कुछ शानदार आपको कॉन्सेप्ट दे रहा हूँ, जिससे क्वेश्चन आते ही आते हैं। जैसे कल मैंने आप लोगों को लेंस फॉर्मूला पढ़ाया था, इससे पहले मैंने आप लोगों को क्या पढ़ाया था, फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन, एक बार डॉपलर इफेक्ट पढ़ाया, एक बार मैंने इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालना बताया, एक बार न्यूक्लियर फ्यूजन एंड फिजन पढ़ाया। तो आज मैं पढ़ाऊंगा फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, बट देखते हैं कल डीएनए और आरएनए का देख लेंगे थोड़ा बहुत, ठीक है। चलो आ जाओ दोस्तों, मुझे पता है मैक्सिमम आग बंद करके लगाएंगे ऐसे, एग्जाम लगाएगा एच ही। हे, हे, हे। देखो इधर देखो यार, सबसे छोटी कोशिका आप लोगों से पूछा जा रहा है, ये नहीं पूछा जा रहा मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिका। तो दोस्तों अगर इस संसार में जितने भी जीव है उसमें पाई जाने वाली कोशिका में सबसे छोटी कोशिका देखे तो वो है माइकोप्लाज्मा। माइकोप्लाज्मा क्या है? एक बैक्टीरिया है, और ये जो बैक्टीरिया केवल एक कोशिका से मिलकर बना हुआ है, और ये कोशिका सबसे छोटी कोशिका है। तो सर ऑप्शन में माइकोप्लाज्मा तो है ही नहीं। दोस्तों ऑप्शन नंबर सी ध्यान से पढ़ो, पीपीएलओ। दोस्तों पीपीएलओ की फुल फॉर्म है प्लूरो निमोना लाइक ऑर्गेनिज्म। मतलब ये जो माइकोप्लाज्मा है ना, इसी का ही दूसरा नाम क्या है, प्लूरो न्यूमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म, क्योंकि इसका जो स्ट्रक्चर होता है बिल्कुल वैसा ही होता है जो न्यूमोनिया के बैक्टीरिया के जैसा होता है ना, बिल्कुल, इसलिए इसका दूसरा नाम क्या है, प्लूरो है। तो ये सबसे छोटा बैक्टीरिया है, करेक्ट आंसर आप लोग का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, सबसे छोटा कोशिका है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर आप लोग का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगर पूछा जाए मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिका, तब आपका आंसर स्पर्म होगा। अगर पूछा जाए मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका, तो वो एग सेल होती है जो फीमेल में होती है। और अगर मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका के बारे में पूछा जाए तो न्यूरॉन हो जाएगा। अगर ओवरऑल सबसे बड़ी कोशिका की बात करी जाए तो वो शतुरमुर्ग का अंडा हो जाएगा, ऑस्ट्रिच एग हो जाएगा, ठीक है। चलिए, निम्नलिखित में से किस कोशिका के अंदर का कोशिका माना जाता है? आ? निम्नलिखित में से किसे, सॉरी है ना, किसे कोशिका के अंदर का कोशिका माना जाता है, किसे आप लोग सेल विद इन सेल बोलोगे? यार मैंने अभी आप लोगों को बताया है, है ना, न्यूक्लियस के अलावा दो चीज ऐसी है जिसमें डीएनए पाया जाता है, एक तो माइटोकॉन्ड्रिया और एक क्लोरोप्लास्ट। तो इनको विशेष नाम देना पड़ेगा ना, तो इनको एक तो सेमी ऑटोनॉमस ऑर्गेनल दे दिया, अर्ध स्वायत्त कोशिकांग दे दिया, लेकिन फिर भी इनका भूख मिटी नहीं, इनको बोला, इन्होंने बोला नहीं हमको कुछ और नाम भी दो और विशेष नाम भी दो, तो इनको हम लोग सेल विद इन सेल भी बोलते हैं। तो अगर आप लोगों से पूछा जाए, अगर आप लोगों से पूछा जाए एनिमल सेल में सेल विद इन सेल किसे बोलोगे, गलती से क्लोरोप्लास्ट मत लगा देना क्योंकि क्लोरोप्लास्ट केवल प्लांट सेल में पाया जाता है। तो एनिमल सेल में सेल विद इन सेल होगा माइटोकॉन्ड्रिया, जबकि प्लांट सेल में सेल विद इन सेल कौन होगा, क्लोरोप्लास्ट और माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है। तो करेक्ट आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। बताओ, बस एक दो क्वेश्चन और बचे दोस्तों। कोशिका के जीवित पदार्थ को जीव द्रव्य कहा जाता है, किसका बना होता है? देखो एक्चुअली में मैंने अभी आपको बताया था ना, कोशिका के अंदर जो ये न्यूक्लियस के अंदर जो लिक्विड होता है जिसे न्यूक्लियोप्लाज्म बोलते हो, यहाँ पर जो लिक्विड होता है जिसे साइटोप्लाज्म बोलते हो, तो दोस्तों न्यूक्लियोप्लाज्म प्लस साइटोप्लाज्म के, है ना, इसका जो ये मिक्सचर होता है इसको आप लोग बोलते हो प्रोटोप्लाज्म, ठीक है। आ, तो प्रोटोप्लाज्म किस किस से मिलकर बना होता है जल्दी से बताओ। न्यूक्लियोप्लाज्म, ठीक है, प्लस साइटोप्लाज्म, ठीक है, कोशिका द्रव्य और केंद्रक द्रव्य, correct answer option number B हो जाएगा। आ, कितने क्वेश्चन बचे हैं यार, गाली तो नहीं दोगे मुझे? अरे तीन ही तो बचे हैं यार दोस्तों, ऐसे क्या करते हो बताओ जल्दी से। किसे ट्रैफिक पुलिस बोलोगे बताओ? देखो ट्रैफिक पुलिस आप लोग किसको बोलते हो, समझो मेरी बात को। जैसे मान लीजिए कोशिका है, ये दूसरी कोशिका है, आप चाहते हो इस कोशिका से प्रोटीन इसमें आए, तो उस प्रोटीन के साथ में कार्बोहाइड्रेट के भी कुछ मॉलिक्यूल चिपक सकते हैं, फैट के भी चिपक सकते हैं, तो उसकी पैकेजिंग करोगे ना आप, और ये काम कौन करता है, गोल्जी बॉडी। तो भाई अब आजा, कोई दिक्कत नहीं है, ऐसे नहीं है सारी भेड़ चाल एक साथ आ रही है, कार्बोहाइड्रेट भी आ गया है ना, फैट भी आ गया। तो सेम चीज आपने देखा होगा जब ट्रैफिक होता है, जब ग्रीन लाइट होती है तो एक पर्टिकुलर रास्ते वाला ही तो पर्टिकुलर जहां से आ, आ रहा है ट्रैफिक उसी को तो जान देगा कि भैया आप जाओ, फिर उनकी रेड लाइट हो जाएगी, आप रुको अब आप जाओ, ऐसे थोड़ी गिचड़ मिचड़ कोई कहाँ से जा रहा है कोई कहाँ से जा रहा है। तो बेसिकली ये कार्य किसके द्वारा बहुत अच्छी तरीके से मैनेज किया जा रहा है, गोल्जी बॉडी के द्वारा, इसलिए इनको हम लोग उपाधि देते हैं ट्रैफिक पुलिस की। कोशिका सिद्धांत किस पर लागू नहीं होता बताओ?
चलो ये दो क्वेश्चन है, छोटी सी क्वेश्चन है, आपको आता है, मुझे पता है। एक होमवर्क नंबर वन, ये होमवर्क नंबर टू, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए, कल मैं इसको डिस्कस करूंगा। कल भी मैंने तीन दिए थे, ठीक है। चलो तो प्यारे दोस्तों, शानदार आप लोगों के लिए डेली मैं फ्री क्विजेस दे रहा हूं, यूट्यूब क्लासेज में आप लोगों को पीडीएफ मिल जाएगी। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, don't forget to join this course. शानदार थ्योरी बैच है, मजा आ जाएगा, मैं आप लोगों से बोल रहा हूं, जुड़ के देखो। फिजिक्स पूरी कंप्लीट हो चुकी है, आप लोग को रिकॉर्डेड सेक्शन मिल जाएगी। केमिस्ट्री चल रही है, इनकेस अगर लाइव क्लास मिस करते हो तो रिकॉर्डेड मिल जाएगी। एक साल की आप लोगों को वैलिडिटी है, आप लोगों के अपकमिंग जितने भी एग्जाम है उसमें भी आप लोग देख सकते हो। मतलब इस प्रकार से पढ़ाया जा रहा है, अगर आप लोग बिल्कुल जीरो हो तब भी आप लोग हीरो बन जाओगे। सिंपली आप लोगों को मैं बता दूं, मतलब ये अब ये मैं कल से दिखाना मतलब बंद करूंगा, मैं बोल रहा हूं ना, बेस्ट कंटेंट पूरे यूट्यूब पे कहीं पर भी इससे ज्यादा पॉसिबल है ही नहीं है, अगर ग्रुप डी लेवल की बात करें, ठीक है। ये देखो बहुत प्यारा तरीके से आप लोगों को समझाया जा रहा है, आप लोगों को एक परसेंट भी डाउट नहीं हो, ठीक है। तो आपको क्या करना है, इस कोर्सेज में जाना है, यहाँ पर आपको विंडो मिलेगी, बाय नाउ पे क्लिक करना है। आप लोग पेटीएम, गूगल पे, फोन पे, जिससे आप लोग पेमेंट करना चाहे कर सकते हैं। और ये टेस्ट रीच में अभी जो चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे प्राइस दिखा रहा है वो आज शाम तक कम हो जाएगा, मतलब प्रॉपरली लॉन्च कर देंगे आज शाम को, ठीक है। चलिए bye bye, thank you so much, अपना ध्यान रखिए, बाय बाय। मिलते हैं शाम को चार बजे और एक बजे ऐप पे।